Dear student of 9th class, let us do exercise 14.3 of 9th class. Uh, today we will do question number 4th. Here see, the length of 40 leaves of plant are measured correct to 1 mill-, uh, millimeters and then obtained data is represented in the following table. यहाँ पे देखिए ये लीव्स की लेंथ गिवन है 118 टू 126 मिलीमीटर में और यहाँ पे नंबर ऑफ लीव्स हैं। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे 126 है, यहाँ पे 127। ये जो डाटा है कंटिन्यू होना चाहिए, बट यहाँ पे 1 का गैप है। सिमिलरली देखिए इन दी नेक्स्ट सम जो यहाँ पे फर्स्ट इंटरवल का लास्ट है वो नेक्स्ट इंटरवल का फर्स्ट होता है, जैसे 400, 5, 6 ये सेम होना चाहिए। तो इसमें देखिए हम इस इंटरवल को सेम करेंगे। अगर ऐसा होता है यहाँ पे कितना गैप है इसमें और इसमें 1 का, 126, 127, 135, 136 सभी में 1 का गैप है, तो जितना गैप होता है उसका हाफ करते हैं। 1 का हाफ कितना होगा, 0.5। तो फर्स्ट इंटरवल में से 0.5 माइनस करते हैं और लास्ट इंटरवल में पीछे वाले में हम क्या करते हैं, 0.5 को प्लस करते हैं। अब यहाँ पे देखिए अगेन यहाँ पे मैं क्या कर रही हूँ, इसी टेबल में एक जो है यहाँ पे बनाऊंगी, बट आपको क्या करना है, एक बार आप टेबल को यहाँ लिखोगे, अगेन आप टेबल को यहाँ बनाओगे। मैं यहाँ पे इसको यहीं पे लिख रही हूँ, बट आप इसको यहाँ नहीं लिखोगे, इसको अगेन नीचे लिखोगे, सिमिलरली इसको भी नीचे लिखोगे। अब देखिए यहाँ पे लेंथ में अगेन जो ये, ये है इंटरवल यहाँ पे बनाती हूँ, इंटरवल हम यहाँ पे बनाएंगे। 118 में से 0.5 माइनस करोगे तो ये, ये हो जाएगा और पीछे वाले में आपको 0.5 प्लस करना है। 127 में से 0.5 माइनस करोगे, पीछे वाले में आपको प्लस करना है। सिमिलरली आप इनको ऐसा करोगे, आगे वाले में से 0.5 माइनस करते जाओगे, पीछे वालों में 0.5 प्लस। अब देखिए जो ये हमारा डाटा है ये बिल्कुल सेम है। अब हम इसका ग्राफ तैयार करते हैं। जो हमारा ये आया है 175, ये सभी आप ऑन एक्स एक्सिस पे लोगे, आप लिखोगे length of leaves takes on X axis, ये क्या है length of leaves, length of leaves on X axis, और यहाँ पे आपको लिख देना है number of leaves on Y axis. अब देखिए इसमें आपको in the first part, in the first part क्या है, हमें histogram represent on the given data. Histogram पिछले समय मैंने आपको बताया था, आपको बार ग्राफ बनाना है, उसमें आप रेक्टेंगल लगाते हो ऐसे खड़े। देखिए बार ग्राफ में ये रेक्टेंगल होती है, इनके बीच में गैप होता है, बट हिस्टोग्राम में ये जो रेक्टेंगल, ये जो हम बार खड़ी करते हैं एक दूसरे से चिपका के बनाते हैं हिस्टोग्राम में, इसलिए जो हमारा डाटा होता है वो कंटिन्यू होता है। अब यहाँ पे देखिए वन सेवेंटी, सेवनटीन पॉइंट फाइव से वन ट्वेंटी सिक्स पे क्या है, थ्री, थ्री देखिए टू और थ्री के बीच में यहाँ पे आएगा आपका थ्री, वन सेवनटीन से वन ट्वेंटी सिक्स पे। सिमिलरली वन ट्वेंटी सिक्स से वन थर्टी फाइव पे, वन ट्वेंटी सिक्स से वन थर्टी फाइव पे ये क्या है, फाइव, यहाँ पे फोर सिक्स के बीच में क्या आएगा, फाइव। ये रेक्टेंगल हिस्टोग्राम में एक दूसरे से चिपक के बनती है। नेक्स्ट में क्या है, नाइन, नेक्स्ट में क्या है, नाइन, ये कितने पे, थ्री पे, ये फाइव पे, ये नाइन पे। नेक्स्ट है ट्वेल्व, नेक्स्ट क्या है, ट्वेल्व। आगे है वन थर्टी, वन फिफ्टी थ्री से one sixty two, fifty three से सिक्सटी टू पे क्या आएगा, फाइव, ये ट्वेल्व और ये फाइव, और नेक्स्ट में क्या आएगा, टू, सॉरी नेक्स्ट पे क्या है, फोर है आपका। नेक्स्ट पे ये देखिए फोर, सिक्सटी टू से वन सेवेंटी वन पे फोर है, और नेक्स्ट पे क्या है आपका ये टू, ये फोर और ये टू। ये आपने क्या तैयार कर दिया है यहाँ पे हिस्टोग्राम, ऊपर जो गिवन टेबल थी। नेक्स्ट में क्या है, is any there suitable graphical, क्या इसकी कोई और सुटेबल ग्राफिकल वो हो सकती है रिप्रेजेंटेशन, इसमें लिखोगे आप इन दी सेकंड पार्ट, ये आपका क्या था फर्स्ट पार्ट, यस, और वो क्या हो सकती है, पॉलीगोन फ्रिक्वेंसी, पॉलीगोन फ्रिक्वेंसी एक और इसकी क्या हो सकती है, पॉलीगोन फ्रिक्वेंसी, दूसरे ढंग से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। इन दी थर्ड, थर्ड में क्या है, is it correct maximum number of leaves 153 mm long है। अब देखिए सबसे ज्यादा फ्रिक्वेंसी इसकी है, तो ये कह रहे क्या लीव्स, सबसे ज्यादा लीव्स की लेंथ 153 है, आप लिखोगे no maximum length, maximum length of leaves whose length, whose length between, किसके बीच में है वो, one forty four, one forty four point five to one fifty three to five. तो जरूरी नहीं ना इसमें, इस इंटरवल में कितनी लीव्स हैं, ट्वेल्व, जरूरी नहीं ना वो सारी कितनी हो, one fifty three. Not necessary all, not necessary all leaves whose length, whose Length is 153। जो मैक्सिमम मैक्सिमम लेंथ की जो लीव्स है वो इस इंटरवल में है, बट ये नेसेसरी नहीं है कि वो क्या होंगी 153 लेंथ की। Now come to the fifth sum. Here देखिए फिफ्थ सम में हमें क्या गिवन है, ये हमें गिवन है लेंथ, कुछ लैंप है यहाँ पे। Following given table is life time of 400 lamp. कितने लैंप का है ये? Life time of 400, total length की लैंप कितने हैं? ऐसे लैंप जिनकी लाइफ क्या है 300 टू 400 हावर्स में है। ये किसमें है? हावर्स। ऐसे लैंप जो 300 से 400 घंटे चलते हैं, ऐसे लैंप है 14। ये नंबर ऑफ लैंप है और ये लैंप की लाइफ टाइम है इन हावर्स। तो सबसे पहले हमें इनका क्या बनाना है in the first part histogram. Okay, similarly अब आप जैसे मैंने पिछले सम में किया था, मैं आपको एक चीज बताना भूल गई। जब इस सब में क्या होता है, जीरो के एकदम बाद देखिए ये गैप तो 117 का है और आगे ये सारा 7-8 का है। जब जीरो के बाद एकदम बड़ी वैल्यू आती है तो यहाँ पे सीधी लाइन नहीं होती, थोड़ा ऐसा ऐसी लाइन लगाओगे। सिमिलरली यहाँ पे देखिए जीरो के एकदम बाद क्या आता है 300, फिर 400, फिर 5, फिर 6, फिर 700, 800, 900 और ये देखिए यहाँ पे क्या है 1000। आगे जो गैप है 100 का है, बट यहाँ पे 300 है, तो आप थोड़ा सा टेढ़ी लाइन रखोगे, यहाँ पे सीधी नहीं करनी आप। तो यहाँ पे आप ये तैयार करोगे, नीचे लाइफ ऑफ लैंप है हावर्स में और यहाँ पे नंबर ऑफ लैंप है। अब देखिए 300 टू 400 में क्या है 14, यहाँ पे 10 20 के बीच में 15 होगा और यहाँ से थोड़ा सा नीचे आप ये लगाओगे 14। नेक्स्ट क्या है 56, 56 नियर अबाउट यहाँ पे होगा, 55 से थोड़ा सा ऊपर, दैट इज 56। नेक्स्ट में क्या है 60, हेयर इज 60 और नेक्स्ट में क्या है 86, तो 86 आपका 90 से थोड़ा नीचे रहेगा, दैट इज 86 और ये आपका क्या था 60। नेक्स्ट में क्या है 74, 70 से थोड़ा सा ऊपर आप इसको रखोगे 74। नेक्स्ट में क्या है 62, 60 से बिल्कुल थोड़ा सा ऊपर आप इसको रखोगे 62 और नेक्स्ट में क्या है 48, 50 से बिल्कुल थोड़ा सा लेस देन ये क्या रहेगा 48। नेक्स्ट पार्ट में आपको क्या गिवन है, second part, number of lamp have a life time more than 700 से ज्यादा लाइफ टाइम है जिसकी, देखिए 700 से ज्यादा दिस, दिस एंड दिस, तो ये 700 से ज्यादा लाइफ टाइम वाले क्या हो गए, number of lamp have a life time more than 700, 74, 62, 74 plus में 62 प्लस में 48, आप इसका सम करोगे 184 लैंप्स ऐसे हैं जिनकी लाइफ टाइम क्या है मोर देन 700।